हेलो फ्रेंड्स बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे एक और क्लेश उफ क्लेंज के वीडियो में तो आज मैं इस वीडियो में आपको help and support में जो contact us का option आता है वो कैसे ला सकते है उसकी पूरी ट्रिक यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है सो गईज मैंने पिछली बार एक वीडियो बनाया था तिसमें आप क्लेश उफ के लेंस में से information ले सकते है वो website की help से लेकिन बहुत लोगों को यहाँ पर contact करना है direct supercell से तो वो नहीं हो पा रहा तो ऐसा क्यूँ है clash of cleanse नहीं है जो help and support में contact us का option remove क्यूँ किया है तो जब से clan games आया है तब से clash of cleanse के जो servers है उस पर बहुत लोड आ रहा है बहुत सारे लोग active होते हैं तो clash of cleanse के server में load परता है और बहुत से लोग contact us में जाकर questions पूछते रहते हैं कौन से rewards आएंगे अब next update क्या है तो इसलिए clash of cleanse ने जो पूराने players है उन सभी में से mostly contact us का option remove कर दिया है अगर आपने कभी भी यहाँ पर कोई भी option में जाकर contact us में जाकर no किया होगा तो आपको contact us का option नहीं आया होगा अगर आप old player है तो तो अब मैं आपको बताता हूं कि आपको अगर contact us का option वापीज लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा लेकिन उससे पहले जो में चीज है वो मैं आपको बता देता हूं यहाँ पर आपका जो connected रहना है Google Play के साथ तो चलिए मैं आपको बताता हूं क्या करना है तो आपको अपने settings में जाना है और settings में जाकर apps में जाकर apps में जाकर आपको clash of cleanse में जाना है और clash of cleanse में जाकर आपको जो clear data का option आ रहा है उस clear data कर देना है clear data यहाँ पर करोगे तो वह data clear हो जाएगा अब आपको फिर से clash of cleanse में जाना है तो यहाँ पर जैसे ही आप Clash of Clans start करोगे जैसे आप new player हो वैसे ही Clash of Clans start हो जाए तो अब मैं आपको बताता हूँ आगे आपको क्या करना एक बार यह load हो जाए उसके बाद बात करते है तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो load village को option आ रहा है लेकिन सबसे पहले आपको load नहीं करना है cancel दबाना है उससे आगे आपको जाकर यहाँ पर settings के option पर क्लिक करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो need help chief तो help and support पर क्लिक करना है और help and support में जाकर आपको यहाँ पर मुल जाएगा chat का option right hand side पर यहाँ पर आप जा सकते हो कोई भी option जो भी आपका select करना चाहते हो जो भी है getting started में अभी कोई भी say select कर लेता हो और यहाँ पर मैं जाकर no करूंगा तो यहाँ पर देख सकते हो help and support में contact us का option आ चुका है यहाँ पर chat का भी option आपको दिख रहा होगा right hand side corner पर तो यही था contact us option लाने की trick यहाँ पर जैसे आप contact us पर option करोगे यह अपने आप आजाता है और यही से आप अपना जो भी problem है वो clash of clanses share कर सकते हो जो भी करना है यहाँ से आप सब कुछ कर सकते हो तो यह हो चुका है और जब आप questions पूछ लो तो उसके बाद अगर आपको फिर अपना village लोड करना है तो फिर से आप यहाँ पर disconnected वहाँ पर connected करके आपका village लोड कर सकते हो तो मैं आप एक बार मेरा village लोड कर लेता हूँ तो finally guys मैंने यहाँ पर आपको contact us option कैसे ला सकते है उसकी trick बता दिये यह भी पूरा नए users के लिए नहीं है अगर आप पहले से player हो clash of clans में तो clash of clans help and support में आपको option नहीं दे रही लेकिन अगर आप new player हो तो वहीं से आप help and support में जाकर contact us कर सकते हो तो इसी वज़े से ऐसा हो रहा था तो अब आप easily कोई भी questions है तो आप supercell clash of clans से पूछ सकते हो तो यही था अचका वीडियो I hope आपको यह मज़ा होगा यह बहुत ही informative था तो guys इस वीडियो के एक बार like कर दीजे अगर आप channel पे new है तो channel को subscribe करके notification bell जरूर से on करना ताकि हर एक बार आपको notifications मिलती रहे share कर देना आपने friends and clanmates के साथ बहुत सारे लोगों को यह confusion है और पता नहीं चल रहा कहां से हम contact us का option लाए तो मैंने यहाँ पर आपको दीखा दिया है मैं मिलता है आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई guys thanks for watching and keep flashing के लिए और देना